आप सबको हमारी ओर से नमस्कार और आज हम आपको लेकर चलते हैं फिर से सब्जी मंडी की ओर और टमाटर जो है जिस टमाटर ने हमारी सबकी ठालियों से जो टमाटर गायब हो चुका था और सबकी नीने उड़ा रखी थी कि बहुत मैंगा है टमाटर आज उस टमाटर को 50 रुपे किलो में मिल रहा है तो टमाटर सस्ता हो चुका है और टमाटर बहुत सस्ता मिल रहा है और यह है आलू जो की 20 रुपे किलो मिल रहा था मंडी में और मटर थोड़ी सूकी हुई थी लेकिन फिर भी रेट हाई पाई थ तो सब्जी पहले से तो खैर सस्ती हुई है पहले के मुकावले सब्जी सस्ती हुई है लेकिन सिम्ला मिर्च 100 रुपे किलो था और देखी ये वीडियो मैंने शौट में भी डाला था मैं आपको बताऊं तो मैंने इस पर प्याज का रेट मैंने खुद से नहीं बढ़ाया वह जो मेरको सब्जी वाले ने बताया वहीं बताया मने आलू 20 रुपे किलो था आप देखी सब्जी मंडी भी दिखाई मने पूरा यहां पर इस बियाज मैंने पूछ था कि प्याज क्या रेट है उन्होंने बताया पचास रुपे किलो इस पर बहुत सारे लोगों ने इतना महंगा बता रहे हैं, मैं क्यों महंगा बता रहे हूं। मुझे क्या मतलब है। जो महंगे हैं है, वह सस्ता है। अब सबजी वाल बोल रहे हैं, 50 रुपर किलो है तो पचास रुपर किलो ही लेकराई हूं। अब पनीर का रेट था 260 रुपे यहां पे टमाटर पूछा इस बहिया से यह भी बता रहा था यह सबसे महंगा दे रहा था 100 रुपे किलो और वैसे टमाटर हो रहा है 50 रुपे किलो तो बताइए अब इसमें मैं क्या बोलूँ आपको यहां पे हमने लिया पनीर 200 ग्राम ज्यादा पैसे नहीं होते वही कहां खाया जाता है रोरोज पनीर गरीब आदमिया हम लोग भी है न और धनिया था धनिये का रेट भी 100 रुपे चल रहा है भी और यह लोविया फली 70 रुपे की एक किलो वैसे दे रहा था 20 रुपे पाओ लेकिन अना फिर 20 रुपे पाऊँ तक है काफी जगह 15 रुपे मिल जाती है अलगे सब्जी मंडी सस्ती मिल जाती है सब्जी काफी वार और कई बजा रहे से जहां आप जाओ सब्जी लेने तो सही रेट के सब्जी आपको मिल जाएंगी बिंडी 40 रुपे किलो हो रही है विद्ध पर शाट रुपे किलो भी है यह लोबिया फली 20 रुपे भी है कई जगा 60 रुपे भी है मतलब 20 रुपे पाओ और कई जगा 60 रुपे भी है, 60 रुपे किलो, तो ये आजकल रेट चल रहा है और टमाटर भाई सस्ता हो गया, फिर से कहा रही हूं, अब हम सब फिर से पनीर के साथ, आलू के साथ, सबजीयों में टमाटर डाल पाएंगे, टमाटर सस्ता 50 रुपे किलो साथ रुपे किलो अभी तो, और भी सस्ता हो सकता है आगे शायद, कहा जा नहीं सकता, ये दुवारा रिपीट क्यों हो रही है, ये समझ में नहीं आ रहा,